है कि हैं एक है कि है अलो फ्रेंड्स में स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल उत्राखंट बट्स रुद्दरपुर में और आज की हमारी वीडियो को टॉपिक है मेरे अपने घर की प्रोग्रेस और अपने घर की प्रोग्रेस दिखांगा आप लोगों को मैं जो भी मेरे प्रोग्रेस होई है मेरे बट्स की वह मैं प्रोग्रेस दिखाता हूं आपको और आप बने रही है वीडियो के साथ वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है और मैंने भी बहुत दिन से प्रोग्रेस चेक नहीं करी है तो मैं आपको भी दिखाता हूं और मैं भी जाती होगी जिनकी अंदर है तो उनको दूब नहीं मिल पाती होगी तो इसके लिए वह आप भलब लगा सकते हैं सोब आटका बलब आता है वो लगा सकते हैं और उसके बाद से कलोनी को ढाग दें अपनी यप पिंजरा हो या कलोनी हो आपकी उसको अच्छी तरीगा ढाग द मुझे देखके जब मैं कलोनिक अंदर आये हूं तो और हम सुरुबाद करेंगे पहली मटकी से पहली मटकी की तरब कुछ छलता हूं आपको लेकर और देखते हैं उसमें क्या है हूआ कैसी बड़ीड हुई ये हैं पहली मटकी की दरब पहली मटकी में ये female है red eye की और यह मेरे घर की female लिख लिवी है इसने दो बच्चे निकाले हैं और छे अंडे दिये हैं छे के छे अंडे फटाइल हैं यह तो इसमें से भी बच्चे निकलेंगे सब और यह female के साथ मैंने दो male लगाए थे तो उनके साथ इनने male ने जोड़ा नहीं लगाया है female न इनका दोनों का साथ में पहली breed है और पहली breed में देखते हैं बच्चे कितने निकलते हैं अब और हम चलते हैं तीसरी मट्की की तरफ तीसरी मट्की में तीन बच्चे हैं यह वह अच्छे कासे बड़े हो गएं और सहदमंद भी है अच्छे खाजी सहत हो रही है उनकी growth भी यह बच्च निकाला था इसके पास में दो बच्चे सिफ्ट करे थें और किसी के कि यह फिमेल बहुत अच्छे तरहें बच्चे पालती है और यह जो मेलति और शेल्खम yam 47 divele Til faq qa real जल्दी पल आएLS 8 और हमों 4 मटकी गी तरब चौती मटकी में देखते हैं क्या हाल चाल है और जो भी होगा उसमें देखते हैं इसने भी एक बच्चा निकाला था पिछली बार तो अब इसने भी तीन अंडे फिर से ले कर दी हैं तो यही थी आज की प्रोग्रेस कैसी लगी प्रोग्रेस जरूर बता है मुझे कमेंट करके और वीडियो को लाइक करें